एक ओ अंकार सत नाम करता पुर्ख निर्पाव निर्वेर अकाल मूरत अजुनी से भंगुर्परसाद पवने में पवन समाया जोती में जोत रण जाया माटी माटी होई एक रोवन हारे की कवन टेक काबले अदब परम सनमान जोक शतर चवर तक दे मालक सेव सत गुरू तानसिरी गुरू गरंद से माराज जी दी महान बख्शी सदका अजापां तान गुरू नानक सेव पाथ्षा माराज जी दे जोती जोत दिवस दे हाडे दे सबंद विच इतिहास सांजा करांगे करो किर्पा बख्श वसीष विचारां दी प्रारमता करन तो पहिलां सहब कमाल किर्पालू पिता बादशा दरवेश उतरां देदानी अमरित के दाते तानगुरू गोविन सिंग माराज जी होना दौारा बख्शीष कीती होई फते दो में हथ जोड बादव सीष चुका के आखोजी वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते जदों सी पावन गुर्बानी दे दर्शन कर देयां ता महराज जी ने पावन बानी दे अंदर उपजणा ते निपजणा दो शब्द वर्ते है उपज़दा अर्थ है पैदा होना ते निपज़दा अर्थ है सुमापत होना खत्म होना और जदों तों परमेचर ने ए रचना ए संसार रचिया है ए दे विच बनना ते मिटना ए परकिरिया ओदों तों लगातार चल दी आ रही है ये उस परमेचर ने इस कुदर्त दा इस काइनात दा कैदा कनून बना देता और ये भी बचना पपड़ देयां के जो उपजे उसो बिन से है और जिस सत्गुरांदासी जदों गुरुनानक से महराज जी दे जोती जो दिवस्दी कहल करनी है गुरु पात्षा महराज जी आप गुरबाणी दे अंदरे बचन वार वार सानू समझाओं देया के काल तो रहत केवल ते केवल एक परमेचर है परमात्मा है जड़ा ना जामदा है ना मरदा है बाकी सब कुछ जड़ा और ते जान दे विच है सत्गुरु महराज सचे पात्षा गुरुनानक सेब जी उन्हाने सरीर रूप विच अपने अंतले अठारा साल करतारपुर सेब दी तरतीते बतीत कीते जो पाकिस्तान दे विच अजिकल है ए नगर महराज जी ने विसाया और एस नगर दे विच उन्हाने अपने परवार दे समेथ टिकाना कीता ए थो महराज नेड़े तेड़े जान दे रहने परचार का दोरियां वास्ते चार उदासे जड़ियां ने वड़े रूप दे विच जो महराज ने कीती हैं लमेरियां और एसे करतार पुर सैवदी तर्तीते महराज जी ने खेती भी कीती तरमशाला बनाई इसे करतार पुर सैवदी तर्तीते यी बाबा लेना तों गुरु अंगदे पाथ्षा महराज बने साथ साल उना लगातार सेवा काल कमाई कीती ये थे बाबा बुड़ा जी हुना वरगे जीवन उना ने अपना टिकाना रख्या उना ने अपना निवासे थे रख्या एक आरज जेड़े ने इस तर्त दे उते एस संसार एस करतार पुर सेव दी तर्ती ते जो महाराज सचे पाथचा ने बक्षशा की ते याने और महाराज जी दे समय इतियास बोल दाए के लग पाग वी हजार तो वद अबादी करतार पुर सेव हो गई सी जदो महाराज जी थे अपना निवास राख दे तो सत्गुरू दाता जी आज जो समा आया जदो महाराज जी ने पहला कार्जते कीता के आपनी हयाती वेच शरीर वेच हुंदेया आपने शरीर के चोड़े नू त्यागन तो पहला गुर्ता गदी दी दात जड़ी है उपने उस सेवक बाबा लेना जी जनना नू बक्षिश करके तान गुरू अंगदेव से महाराज बना तखते सुबाई मान कार देता और उनना नू आख देता वी तुसी उन खडूर सहब चले जाओ और ये बचना पढ़ देए पाई से पाई गुरू दास जी हुना ने ये दी हामी पर ही है ये दी गवाई पाई है के दिता शोड करतार पर बैट खडूरे जोत जगाई उनने करतार पर सहब चड़ देता ते खडूर सहब दी तरतीते आगए और बाबा सता बलवांड जी वी लिखदे प्हेर वसाया सत गुर्खाडूर उन माराज जिदू करतार पर सहब दी तरतीते ने ते सरीर के चोड़ा ते अगना के असी होने सताननू ते आग देना ते मारा आजे बचन वारवार कहिन दे जिथे वी जान दे संगत जे आख दी मारा ज़त वा देतो बगैर असी की करांगे तही रओ ऐसा कज करो ते गुरु नानक सेब एक बचन वारवार तवानू मिलेगा जनम साखी दे विच्वी ते हास दे अंदर के पाई जड़ी ए शरीरां दी प्रीत है न ए चूठी है ए बिंसन हार शरीर दी प्रीत जड़ी है वो सदैव रैन वाली नहीं है ए बिंस जान वाली है इसे करके जे सरीर दे नाल सने करोगे प्रीत करोगे ता सरीर सदैव रैना नहीं विच्ड़ेगा फिर दुखी होगे इसे करके प्रीत जड़ी ओ शबद दे नाल करो जो सदा निबन वाली है उदे नाल जड़ो शबद सदा रैन वाला है सरीर बिंसन हार है ये महराज जी ने बचन कहे और जदों एक के थे बचन होर समझन वाला जदों पाई अजित्ते रंदावे ने बड़ा आत्म ग्यानी से खोया जिना कोड़े महराज दे सौरा साब पाई मूल चांद जी होनी पटवारी सन ओ जदों उन्ना दे नाल बचन होएयो ना आख्या महराज वी तुसी स्रीर के चोड़ा त्यागन दी गल कर देओ ते होनता तुसी सामने यों साड़े को मन देवेच पावना हुंदी कोई विचार हुंदी तेसी तु आड़ेनल गल कर लीने ते तु आड़े तो दा उत्तर मिल जान दा सब को जैको मांग होवे साड़ा दोख सोख होवे तु आनु कह लई दा ते जदों महराज तुसी उन्न स्रीर के चोड़ा त्यागन दी गल कर देओ ते फिर असी अपना दोख सोख मुड के दसना होएगा ते किनू अवाज मारा के में करांगे फिर साड़ी कौन सुनेगा महराज ने हो थे एक बचन बड़ा प्यारा किया क्योंके जिते बोल कहना भी सानू किसे मड़ी जहां कबर दे विच्चों ना लब दे फिर यो किन्दे में किसे मड़ी गोर कबर विच्चनी वसदा मैं अपनी जोत ता नगरू अंगदे पाथचा चिटकाद दि रई बात साड़े आउन जान दी माराज ने अख्या अजितिया ना में कितों आया हां ना में किते जाना है शरीर दा आउना ते जाना है लेकन किन्दे नामे कि तूं आया हां नामे कि ते जाना मैता सदै भी हां और ये बचना पंबानी चो पड़िये ते सहव किन्दे सतगुर मेरा सदâ सदा ना आवे ना जाए ओ अवे नासी पुर्ख है जो सब मैं रहा समाई कि इन्दे ओ तासविच समाया हुए ते गुरू दातावी ओ मालक ओ जोत रूपाजवी जदों सी कहने है अरदास कर दे है ते पहला पहला अरदास दाओ दे अखीर ले बोल सी यह कहने है के दसाँ पात शायां दी जोत सिरी गुरू गरंद सहीब जी के पाठ दीदारदा त्यान तरके बोलो जी वाहे गुरू दसाँ पात शायां दी जोत औरो जोत हाजर नाजर है तो सत गुरू माराज जी ने जदों सरीर के चोड़ा ते अगणा ते सहीब अपने तानते चादर लई माराज लेट गए ये थे प्रवार माता सुलखणी ने आखिया भी तुसी गुर्ता गदी तान सेवक नू दे दिती ते मेरे पुतर बाबा सिरी चांद जी लखमी दास ते माराज ने एक शबद आखिया कें दे पागाम वालिये गुरू कार देता जड़े कुकर हुन देया न उन्हा कुकरां देवी पैरा में चकरा मात हुन दीया ये मेरे पोतने मेरी अंस है किसे गल्दी अनत अंदी कमी नहीं आएगी पर जन्म सवरेगा जे गुरू गुरू जपन के मालक वाले पास से तुھनगे जीवन तां सबरना तो ये बचन कहें के उत थे थे यसी फिर फिर यवी पढ़ दे हां क्योंके गुरू नानक सह्भाराच जी नूं हरेएक चाहे वो हिंदु से चाहे मुस्लमान से सब प्यार करने वाले क्यों? क्योंके गुरु नानक सहीव ने सब नो प्यार कीता गुरु कारदाते फलस्फ़ा ये है सब बेसांजी वाल सदाइन तुम किसे ना दिस सेंवारा जी ओ कदेवी बहुत सारी या थामा होन गिया अनतर्मदिया जिते बकैदा लेके फटा लाया वी ये थे कोई अनतर्मी प्रवेश नहीं कर सकदा जहे थे फलानी जातवाला नहीं आ सकदा फलाने वर्नवाला नहीं आ सकदा जहे थे औरत नहीं आ सकदी ये थे मर्द आ सकदा ये बहुत थामाते मिल जाएगा जांगले रोक लें देया तो आड़ी वेस पूशा वेक के लेकन गुरू दादार है जिते नहीं आखिया मालक गुरु नानक सहभ जी चार उदासिया जड़िया कीतिया सत्गुरा ने कोई भी दुखी वेक है कोई भी किसे मसीवत वेच वेक है माराज ने हरेक नो गलना लाके उदा दो खरया है उनो एनी पुछया भी तेरा वर्न की या तेरी जात की या तेरा तर्म की या ना रूप रंग करके सबना नो नवाजया ता करके माराज जी दे चर्ना नाल मुसल्मान पर चौमी जुड़े हिंदुआं चौमी जुड़े सब मालक दे प्यारे बने ताहीं ताके या बाबा नान कशा फकीर हिंदू का गुरू मुसल्मान का पीर उथे सत्गुरां दे स्रीर के चोड़े नो त्यागन दी ज़दों बात आई तामाराजी दे ताननू ससकारन दे लई जित्थे दो फिर्कियां दी बात चल दी अपन करतारपुर सेवनों बने अस्थान वेख दें वही एक पासे हो केंदे असी कबर पावांगे दूसरे केंदे असी अगन पेंट करांगे पर मालक ने खेडर चाई ते जेउना ने जतन वी कीता वे कबर बना दिया कोज़ है रावी दा पाणी इस टंगना लाया जो सब कुछ रोड के लागिया क्योंके जिस दाते ने आप अपनी बाणी चे बचना खेए दूबदा ना पड़ों हर बन होर ना पूज़ों मड़े मसान ना जाई किन्दे किसे मड़ी किसे मसान ते जाके जाओ दी पूज़ा करनी ऐसा कुछ बिलकुल भी नहीं और साथगुरू माराज जी ने सानू शबदी दा दिती इना एना ख्या के पाई मेरी को मटी बना के पूज़े ओ आज उसीं वेख दे हैं को सरीर चड़ाई कर जान दा दे वाड़ा ते लोको दी वक्री थां ससकार करके उत्थे जगा बना दिन दे भी उत्थे मता ठी की जाओ साथगुरू माराज जी दे करदा ए उपदेश नहीं है माराज ने ता करके बोल जड़े सानू मिरदेया न के बाबा मडी ना गौर के इदे बाबे नू ना कसे मडी विच्चों लबेओ ना कसे कबर विच्चों खोजेओ क्यों कि ना मडी विच्च है ना कबर विच्च है गौर अंगद के ही ये माह उता जो अत रूप के गुरु अंगद दे पात्षा माराज दे विच वस्यों सिहर दे विच और ओही सरूप बनके ओ तक दे उत्ते सुवाइमान हो गए और माराज सचे पात्षा ने सकर्तार पूर सहब दी तर्थी ते जिछे उस बने होए निजम दे मताब का अपने पंज पूतक सरीर नू जदों आई न ते पाई से पाई गुर्दास जी लिख दे जमन मरनों बारे पर उपकारी जग विच आए किंदे ओता जनम ते मरन तों बारे नानक मुएना आखियां किंदे ओनानू मुएना आखो ओता मालक दे शब्द विच समा गए ओदे चरना नल जड़के ओदा ही रूप हो गए ओ मुर्दया दे विच मर्या विच नहीं है आम मनुख जड़ा मर्दा बाबा कबीर जी दा बचन है कबीर संत मुए क्या रोई है जो अपने ग्रे जाए रोवो साकत बापुरे जो हाट है हाट विकाए किन्दे हो ता आपने निज़ कर जानदा है ते सातगुरू ता है इन रंग कार सुरूप सरीर ता एक पेद सी जो माराज ने शुरुवात तों आखेया के सरीर जड़ा है वो बिनसन हार है सरीर नाल प्रीत ना पायो सरीरा नाल जड़ोगे ता दुखी होगे क्योंके सरीर सदा चर जड़ा औरेन वाला नहीं है ये मिटन वाला है ये खत्मो जान वाला है लिकन जोत उस सदैव है इसे करके गुरू पात्षा माराज जी ने जो सिदाआत चाहे असी वड़हंसराग देविच अलाणिया सरले खेटमा राज जी दी बानी पढ़ लिए तानसरंदा सच्चा पात्षाव जिन जग तंदेल आया मोलत पुन्नी ओदी दिता होया समाज़ जड़ा मुक गया पाई परी जानी अड़ा कात चलाया किंदे उस मालक दा हुकम ओदी आगया ते जदों ओदी आगया जड़ी हुंदी है ओदा हुकम हुंदा है ता सवकेंदे फिर हरे एक जीव जड़ा आये थों सरीर करके उन्ने तुरना है उर रेना नहीं है तो माराज जी ने उस निजम नो सामने रख सरीर करके, सरीर कचोडा ऐसे करके सी के नहा माराज जी ने सरीर के चोड़ा ते आ गया जो अपनी जड़ी है ओ तान गुरू अंगद पाथच्छा माराज जी देवेच टकादती उस अस्थान ते जित्याज करतार पुर सह वसी दर्शन कर देया दिदार कर देया पर सत्गुरू दाता होता सदैव है और माराज सचे पाथच्छा ने जदों सरीर के चोड़े नू तियागन तो बाद जे कुछ चगड़ा भी पहिंदा है उस चगड़े नू भी मालक ने क्योंके जिनना ने अपनी सरीर कहाती वेच चगड़े न बेड़े बेचाहे को हिंदू माता है चाहे मुसल्मान माता होना नू समझाया के शुब अमला देनाल इनने बेड़ा होना है केवल बंड़ियां देनाल बात नहीं बनने ताँ ओदाता उस मालक ने सत्तर साल क्योंके 1469 तो लेके 1569 गुरू पात्षा माराज स्रीर के चोड़े वेच वर्त के शब्द रू वेच ते आजवी माराज हाजर नाजर साद हजूर हाजर है नाजर कतेन पयो दूराई माराज जी ने जीवांदा पढ़ा कर देयां रेमता सत्तर साद्गु कीतिया आज भी कर रहने जदों को पावनांदे नल चोड़ी आठदा मालक आजवी उदाता जू जित्त्ते रंदावेनु क्या मैं नाकिते जान्दा हां नाकितों ओंदा हां सदेय भी हाお願いします जदों कोई पावना नल चेते करदा है मालको बख्षिश करनवाले गुरू किरपा करे सत्गुरां दे जोती जोत दिवसनु चेते करदें सानुए सोजी आजए के कता साड़ा सरीर सदैवनी रहना ये मिटना है तो उदे तो पहला के मिली हुई मोलत समापतो वे ये सरीर दे नल को पारूपकार को सेवा चंगा करम को मालक दी अबादत कर सकीए तांके मिली हुई देही विर्थ ना चली जाए जिस वास्ते मिली पही परापतमान उखदे हुरिया गोबिन्द मिलन की ये तेरी बरिया एकार जरास हो सके हुन्या पुलांदी खिमा वाहि गुर जीक का खालसा वाहि गुर जीक की हते हाद किया कता कहानिया